Welcome to study 24 दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने कमेंट करके कहा था कि जैसे ही दिल्ली से बिहार, UP, झारखंड जाने के लिए कोई गाड़ी या कोई लिंक ऑनलाइन करने के लिए या फिर कोई भी न्यूज़ हो तो ज़रूर बताइएगा। तो चलिए इसी के क्रम में आज आपके लिए एक अच्छी खबर है कि जिन्होंने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा लिया था तो उनके लिए अच्छी खबर ये है कि उनके लिए जो है ट्रेन शुरू करने वाली है सरकार, ठीक है। तो उनके लिए जिन्होंने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाया था अब उन्हें घर भेजने की तैयारी शुरू कर दी गई है। आप लोगों को याद होगा कि इसी वेबसाइट से आप लोगों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी करवाया था, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा। यहाँ पे क्लिक करते थे तो यहाँ से आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए फॉर्म खुलती थी। तो अभी जो है फ़िलहाल ये जो वेबसाइट है इसे बंद कर दिया गया है। फ़िलहाल जो है इस वेबसाइट को बंद कर दिया गया है। यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखते हैं कैसे क्या खुलता है या नहीं खुलता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सर्वर जो है अनअवेलेबल हो चुका है। ये वेबसाइट को फ़िलहाल बंद कर दिया गया है, रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया गया है। लेकिन जिन्होंने यहाँ से रजिस्ट्रेशन करवा लिया था उनके लिए अच्छी खबर है। तो आप लोगों को पता होगा एक ट्रेन चली भी थी जिसमें 1200 लगभग जो थे वो बिहार भेजे भी गए थे। तो अब जो है फिर से तैयारी शुरू कर दी गई है, भेजने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तो जिन्होंने ऑनलाइन किया था उनको भी भेजा जाएगा। देखिएगा पूरी खबर क्या है, video को बिल्कुल मत भगाइएगा, एक एक जानकारी रखिएगा, तभी आपको भविष्य में काम आ सकता है। जैसे ही ऑनलाइन शुरू होगा तो आपको इन जानकारियों की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए तैयारी, सत्ताईस हज़ार मजदूर और छात्र दिल्ली छोड़ घर लौटने की तैयारी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए क्या दिया गया है न्यूज़ में, आज के न्यूज़ में ही दिया गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा ताकि आपको सारा कुछ पता रहे, ठीक है। दिल्ली से अपने घर जाने के लिए लगभग सत्ताईस हज़ार मजदूर, छात्र आदि जो प्रवासी हैं तैयार हैं। दिल्ली से पहले चरण में मजदूरों की रवानगी शुरू हो चुकी है, जिसमें एक ट्रेन जो है बिहार भी भेजा गया था, जिसमें बारह बारह सौ अभी बारह सौ प्रवासी मजदूर और छात्र जो थे भेजे गए हैं मुजफ्फरपुर के लिए। और देखिए क्या है, इसके तहत लगभग बारह हज़ार प्रवासियों को उनके गृह राज्य भेजा जाएगा, जिनमें बड़ी संख्या में मजदूर हैं। इससे अतिरिक्त दिल्ली शहरी आश्रय सुधार बोर्ड, जो मैंने अभी आपको वेबसाइट दिखाया दिखाया था डीसूब डूसीब का, दिल्ली शेल्टर बोर्ड का, तो उसमें जो है रजिस्ट्रेशन देखिए कितने लोगों ने करवा लिया था, की ओर से भी अपनी वेबसाइट पर अपने गृह राज्य जाने वालों के आवेदन मांगे गए थे। देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, मांगे गए थे, फिलहाल अभी तो बंद है इसलिए मांगे गए थे, जिसके तहत डूसीब को लगभग पंद्रह हज़ार आवेदन मिले हैं। तो पंद्रह हज़ार लोगों का रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन हुआ था, उसके बाद वेबसाइट जो है बंद कर दिया गया। बंद बंद क्यों किया गया है मैंने आपको पिछले video में भी बताया था, अगर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा।
उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। और देखिए डूसी की वेबसाइट पर आवेदन करने वालों में बड़ी संख्या में छात्र भी शामिल है, छात्र भी शामिल है और मजदूर लोग भी शामिल है। तो जिन्होंने आवेदन करा लिया था पंद्रह हज़ार लोग लोग, तो देखिएगा सरकार ने चार श्रेणी में फार्म भरवाए थे। दिल्ली से मजदूरों के अलावा यहाँ रहकर पढ़ाई करने वाले, कोचिंग लेने वाले छात्रों ने भी अपने राज्यों में जाने की इच्छा जताई है। दिल्ली सरकार ने ऑनलाइन फार्म में चार कैटेगरी रखी है, जिनमें मजदूर, छात्र, पर्यटक और तीर्थयात्री शामिल है। देखिए दोस्तों, आप लोगों के मन में ये भी सवाल उठ रहा होगा कि हम जो वेबसाइट बंद कर दिया गया है तो अब रजिस्ट्रेशन कैसे होगा। मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा कैसे रजिस्ट्रेशन होगा। इसके लिए आपको थोड़ी मेहनत करनी होगी, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए बिना भगाए, इसमें भी जानकारी आपको मिल जाएगी। देखिए, मजदूरों को प्राथमिकता, शेल्टर होम और स्कूलों में रह रहे मजदूरों को सबसे पहले उनके राज्यों में भेजा जा रहा है। तो जो है शेल्टर होम वाले को पहले भेजा जा रहा है। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था इसके बारे में कि सबसे पहले शेल्टर होम वाले को भेजा जाएगा। तो शेल्टर होम वाले को तो भेजा जा रहा है। अब देखिए, साथ ही उन आवेदनों पर विचार किया जाएगा। देखिए, जिन्होंने ऑनलाइन किया है उनके लिए, साथ ही उन आवेदनों पर विचार किया जाएगा जो ऑनलाइन फॉर्म भर रहे हैं। दिल्ली सरकार के एक वरिष्ठ अधिकारी का कहना है कि केंद्रीय गृह मंत्रालय के दिशा निर्देश के हिसाब से आवेदनों को देखा जाएगा और नियमों के मुताबिक ही इजाज़त दी जाएगी। तो देखिए, जितना रजिस्ट्रेशन हो जाएगा सभी को तो नहीं भेजा जाएगा, जिनको ज़रूरी है उन्हीं को भेजा जाएगा। जैसे कि मज़दूर हैं, उनको खाने पीने की दिक्कत हो रही है, और कितने ऐसे भी लोग हैं जो बड़े-बड़े घर घरों के लोग हैं, वो भी आना चाहते हैं, वो भी ऑनलाइन कर देंगे तो उनको कैसे भेजा जाएगा। जिनको दिक्कत ही नहीं है वो आकर क्या करेंगे। वैसे भी बिहार में बहुत दिक्कत है, क्योंकि लोग जो है क्वारंटीन सेंटर से भाग रहे हैं और कोरोना इधर से उधर फैल भी रहा है। कल उनतीस लोग मिले हैं बिहार में, जो कि जो प्रवासी मजदूर आए थे बाहर से, उन्हीं लोगों में उनतीस लोग पॉजिटिव मिले हैं। अब देखिए आगे क्या है। नोडल अफसर नियुक्त किए। राज्य सरकार सरकारों को उनके नागरिकों के बारे में सारी जानकारी मुहैया करवा रही है। रेजिडेंट कमिश्नरों के जरिए सारी जानकारी राज्यों से शेयर की जा रही है। दिल्ली सरकार का कहना है कि केंद्र सरकार की हर गाइडलाइन का पालन किया जा रहा है। और देखिए क्या दिया गया है, उसी के मुताबिक ही नोडल ऑफिसर नियुक्त किए गए हैं। दिल्ली सरकार ने 500 से ज़्यादा शेल्टर होम और स्कूलों में रह रहे प्रवासियों को भेजना शुरू कर दिया है।
जिसके तहत नई दिल्ली और आनंद विहार स्टेशनों से ट्रेन मजदूरों और अन्य प्रवासियों को ले जा ले जा रही है, ठीक है। तो दिल्ली, नई दिल्ली से और आनंद विहार से जो है ट्रेन चलाई जा रही है। अब देखिए क्या दिया गया है यहाँ पे, देखिएगा बिहार के मजदूरों के किराए पर विवाद भी चल रहा था, आप लोगों को पता है। तो दिल्ली सरकार अब दे रही है पैसा टिकटों का, टिकट का पैसा किसी को भी नहीं लग रहा है। ये देखिए, ये है पूरा मामला। पर 1200 प्रवासी श्रमिकों को लेकर दूसरी श्रमिक स्पेशल ट्रेन शुक्रवार को मुजफ्फरपुर के लिए रवाना हुई थी। इसके बाद से रेल किराए दिल्ली और Bihar Sarkar में जुबानी जंग शुरू हो गई थी, जिसमें विवाद हो रहा था कि इसका किराया कौन देगा। तो अब दिल्ली सरकार ही तय कर ली है कि जो भी किराया होगा वो दिल्ली सरकार देगी, ठीक है। तो नौ हज़ार कांग्रेस, नौ हज़ार प्रवासियों को कांग्रेस भी अपने स्तर से भेजेगी। तो दोस्तों अब देखिए मैं आपको जो दिखाता हूँ कि आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे होगा फिर से, क्योंकि वेबसाइट जो है बंद कर दिया गया है। तो आप लोगों को मेहनत करनी होगी, थोड़ी हल्ला गुल्ला भी करना पड़े पड़ जा सकता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए आपको चालू ये वेबसाइट तो देखिए आपको पता ही है कि वेबसाइट बंद कर दिया गया है। अब इसको चालू करवाना है तो आपको रिक्वेस्ट वगैरह करना ही पड़ेगा। तो रिक्वेस्ट कहाँ करें, किससे बात करें कि ये वेबसाइट चालू हो। तो हम लोग तो तैयारी कर रहे हैं, हम लोगों ने कॉल भी किया था और उसके बाद में वहाँ से जो जवाब मिला उन्होंने कहा कि आप तो अकेले बोल रहे हैं, और भी लोग हैं तो कहेंगे तो ज़रूर चालू करेंगे, क्योंकि एप्लीकेशन नहीं आ रहा था तो वेबसाइट को बंद किया गया है, ऐसा उन्होंने कहा। मैं और हम लोगों ने बताया कि आपका वेबसाइट जो है क्रैश हो जाने के कारण आवेदन नहीं हो पाया, ठीक है, तो वेबसाइट को फिर से चालू किया जाए हम लोगों ने कहा है, लेकिन आप लोग भी कहिएगा तो जल्दी फ़ायदा होगा। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो दिखाई दे रहा है शेल्टर होम डिटेल, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे क्लिक करते ही देखिए ये जो खुल रही है शेल्टर होम का कंट्रोल रूम का नंबर है यहाँ पे दिया गया। यहाँ पे भी आप बात कर सकते हैं, यहाँ पे भी आप अपना डिटेल लिखवा सकते हैं। लेकिन देखिए एक बार में 10-15 लोगों का कॉल लगता है, क्योंकि दो ही नंबर है, तो एक दो जो नंबर है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 15 लोगों का एक बार में कॉल लगता है। बाकी बिजी बताते रहेगा, लेकिन आपको प्रयास करते रहना है, ठीक है। प्रयास करिएगा तभी आपका कॉल लगेगा। हो सकता है आज नहीं लगे तो कल भी लगे, इसलिए प्रयास करते रहना है दोनों नंबर पे। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है नीचे आ, ये ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी पे भी रिक्वेस्ट भेज सकते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए और वेबसाइट को ओपन करने के लिए कह सकते हैं। और मैं आपको दिखा देता हूँ एक चीज़ और, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देख सकते हैं एक चीज़ और दिया गया है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए ये कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट अस, इस पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पे सारे अधिकारियों का नंबर दिया गया है, तो कोई ना कोई नंबर आपका लगेगा ही लगेगा। देखिए यहाँ पे बहुत सारे नंबर दिए गए हैं। दिल्ली का कोड लगाइएगा 011, ठीक है, दिल्ली का कोड है ये, और ये टेलीफोन नंबर है और इधर वाला में मोबाइल नंबर है। तो जो भी आपका फ़ोन लगे लगाइए, जब तक अधिकारियों को ऑफिसर्स को तंग नहीं करेंगे तब तक तो वो वेबसाइट ओपन करने वाले नहीं हैं और हो सकता है आपको मदद भी मिल जाए यहाँ से। तो ये सब नंबरों पे ट्राई करिए, कोई भी लगे तो लगे, लगेगा ही, बहुत सारा नंबर दिया गया है तो किसी पे भी ट्राई करिए, कोई ना कोई तो लगेगा ही, ठीक है। तो इतने सारे नंबर हैं, इस पर कॉल करिए और अपनी समस्या को बताइए, ठीक है। तो जो भी हमसे मदद मिल पाती है, जानकारी मिल पाती है, हम लोग आपके, आपको पहुंचाने का प्रयास करते हैं। तो आगे कोई भी जानकारी आएगी तो मैं फिर से वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि अगला वीडियो जब भी मैं डालूँ तो आपको आसानी से मिल जाए, ठीक है। चलिए, मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, और अपना अपना ध्यान ज़रूर रखिएगा। और हाँ, एक चीज़ और मैंने जो लिंक, लिंक के बारे में नहीं बताया, देख लीजिए ये वेबसाइट है, नोट कर लीजिए, इतना भी नोट करिएगा तो खुल जाएगा। देख सकते हैं Delhi shelter board dot in, इतना डालने के बाद आपका ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अगर आपको ये नोट करना नहीं आ रहा है तो मैंने लिंक भी दे दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट को खोल सकते हैं, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा।